वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सभी के समक्ष ज्येष्ठ मास की कृष्ण पक्ष की संकष्टी चतुर्थी की कथा प्रस्तुत कर रही हूँ। संकष्टी चतुर्थी का व्रत प्रत्येक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को किया जाता है। ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की संकष्टी को एक दंत गणेश जी की पूजा की जाती है, इसलिए यह संकष्टी व्रत एक दंत संकष्टी चतुर्थी व्रत कहलाता है। भविष्य पुराण के अनुसार जब मन संकटों से घिरा हुआ महसूस करे और कोई उपाय ना सूझे तो संकष्टी चतुर्थी का व्रत करें। इस व्रत को करने से सभी प्रकार के कष्ट दूर हो जाते हैं और धर्म, अर्थ, मोक्ष, विद्या, धन तथा निरोगी काया की प्राप्ति होती है। मुद्गला पुराण के अनुसार गणेश जी का एक दंत स्वरूप उनके बत्तीस विभिन्न स्वरूपों में बाईसवां अवतार है। वैसे तो गणेश भगवान बड़े पेट के लिए जाने जाते हैं, लेकिन एक दंत गणपति रूप में इनका पेट अन्य सभी रूपों की तुलना में बहुत बड़ा है, जो यह दर्शाता है कि वह पूरे ब्रह्मांड को अपने पेट में सुरक्षित रखते हैं। एक दंत गणपति भगवान नीले रंग के हैं और उनके चार हाथ हैं। उनके मुख्य दाहिने हाथ में एक टूटा हुआ दांत है और अन्य तीन हाथों में एक कुल्हाड़ी, रुद्राक्ष की जापमाला और लड्डू हैं। वर्ष में आने वाले प्रत्येक संकष्टी चतुर्थी का अपना ही महत्व है। ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की चतुर्थी सौभाग्य एवं पति प्रदायिनी है। आइए शुरू करते हैं एक दंत संकष्टी चतुर्थी की व्रत कथा। बोलो गणेश भगवान की जय। सतयुग में सौ यज्ञ करने वाले पृथु नामक एक प्रसिद्ध राजा हुए। उनके राज्य में दयादेव नामक एक ब्राह्मण सपरिवार रहते थे। वेदों में निपुण उनके चार पुत्र थे। पिता ने अपने पुत्रों का विवाह गृह सूत्र के वैदिक विधान से कर दिया। एक दिन उन चारों बहुओं में बड़ी बहू अपनी सास से कहने लगी, सासू माँ, मैं बचपन से ही संकट नाशक गणेश चतुर्थी का व्रत करती आई हूँ। यह व्रत शुभ फल प्रदान करने वाला है। मैंने अपना पूरा जीवन संकष्टी चतुर्थी का व्रत करने का संकल्प लिया है। आप मुझे यहाँ व्रत अनुष्ठान करने की अनुमति प्रदान करें।
उसकी सास बोली, मेरा इन सब में विश्वास नहीं है और मैं तुम्हें भी यह व्रत करने की अनुमति नहीं देती। इतना कहकर सास बहू को संकष्टी का व्रत छोड़ने के लिए बाध्य करने लगी। उनकी बातें सुनकर अपनी पुत्र वधू को समझाने के उद्देश्य से दयादेव ने कहा, हे बहू, तुम सभी बहुओं में श्रेष्ठ हो और सबसे बड़ी हो, तुम्हें किसी प्रकार का कष्ट नहीं है। ऐसी स्थिति में तुम किस लिए व्रत करना चाहती हो? हे सौभाग्यवती, अभी तुम्हारा खाने पीने और मौज मस्ती करने का समय है। यह गणेश जी कौन हैं? फिर तुम्हें करना ही क्या है? इस प्रकार सास और ससुर के मना करने पर बड़ी बहू को व्रत छोड़ना पड़ा। व्रत भंग होने के कारण गणेश भगवान कुपित हो गए। कुछ समय बाद बड़ी बहू गर्भिणी हुई और समय के अनुसार उसने सुंदर बालक को जन्म दिया। धीरे धीरे समय बीतने लगा, बालक बड़ा हो गया। दयादेव ने पास के गांव की एक श्रेष्ठ ब्राह्मण की पुत्री से अपने पोते का रिश्ता किया। सारा परिवार बहुत खुश था। किसी भी शुभ कार्य को करने से पहले गणेश भगवान की कृपा प्राप्त करना जरूरी है। ऐसा करने से गणेश भगवान कार्य में आने वाले विघ्नों को हर लेते हैं और यदि गणेश भगवान नाराज हो जाएं तो विवाह जैसे शुभ कार्य में सफलता कैसे मिलेगी। दयादेव के पोते के विवाह का दिन आया। मंडप तैयार किया गया। मंडप में सभी बाराती और कन्या पक्ष के लोग दूल्हे की प्रतीक्षा करने लगे। उस समय दूल्हे की बुद्धि भटक गई और वह कहीं चला गया। दूल्हे को पूरे गांव में ढूंढा गया पर उसका कहीं पता ना चला। इस अनहोनी घटना से मंडप में खलबली मच गई। सब लोग व्याकुल होकर कहने लगे, यह दूल्हा कहाँ चला गया? क्या किसी ने इसका अपहरण किया है? बारातियों द्वारा ऐसा समाचार पाकर उसकी माता अपने ससुर से रो रो कर कहने लगी, हे ससुर जी, आपने मेरा संकष्टी चतुर्थी का व्रत छुड़वा दिया है, जिसके परिणाम स्वरूप मेरा पुत्र गायब हो गया है। अपनी पुत्र वधू के मुख से ऐसी बात सुनकर ब्राह्मण दयादेव बहुत दुखी हुए। साथ ही पोते की होने वाली पत्नी भी बहुत दुखी हुई। अपनी होने वाली सास से उसने संकष्टी व्रत के बारे में पूछा। संकष्टी व्रत का महात्म्य तथा पूजा विधि जानने के बाद कन्या ने संकष्टी चतुर्थी का व्रत करने का संकल्प किया और वह अपने होने वाले पति के लिए प्रत्येक मास संकट नाशक गणेश चतुर्थी का व्रत करने लगी। इस प्रकार कई मास बीत गए। ज्येष्ठ मास की संकष्टी चतुर्थी आई। कन्या ने गणेश भगवान के नाम से व्रत किया।
उस दिन एक वेदों के ज्ञाता और दुर्बल ब्राह्मण भिक्षाटन के लिए उस कन्या के घर पहुंचे। ब्राह्मण ने कहा, हे बेटी, तू मुझे भिक्षा स्वरूप इतना भोजन दे कि मेरी क्षुधा शांत हो जाए। उस ब्राह्मण की बात सुनकर धर्मपरायण कन्या ने उनका विधिवत पूजन किया और भक्ति पूर्वक भोजन करवाने के बाद उसने ब्राह्मण को वस्त्र आदि भेंट में दिए। कन्या की सेवा से संतुष्ट होकर ब्राह्मण ने कहा, हे कल्याणी, मैं तुम पर प्रसन्न हूँ। तुम अपनी इच्छा के अनुसार मुझसे वरदान मांगो। मैं ब्राह्मण वेशधारी गणेश हूँ और तुम्हारी प्रीति के कारण ही यहाँ पर आया हूँ। ब्राह्मण की बात सुनकर कन्या हाथ जोड़कर निवेदन करने लगी, हे विघ्नेश्वर, यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो मुझे मेरे पति के दर्शन करवा दीजिए। कन्या की बात सुनकर गणेश जी ने कहा, हे सुंदर विचारों वाली, जो तुम चाहती हो वही होगा। तुम्हारा पति शीघ्र ही आ जाएगा। कन्या को इस प्रकार वरदान देकर गणेश भगवान वहीं अंतर्ध्यान हो गए। उसी समय सोम शर्मा नामक एक ब्राह्मण तीर्थ यात्रा करके नगर की ओर आ रहे थे। जब वह जंगल में से गुजर रहे थे तो गणेश भगवान की कृपा से उन्होंने दयादेव के पोते को भटकते हुए देख लिया। उन्होंने उससे पूछा कि तुम नगर से दूर इस भीषण जंगल में क्या कर रहे हो? तब वह ब्राह्मण पुत्र कहने लगा कि मैं अपनी होने वाली पत्नी के लिए सुंदर पुष्प लेने के लिए आया था, लेकिन जंगल में मैं रास्ता भटक गया। तब सोम शर्मा द्विज बालक के कुल के बारे में जानकर उसे बैलगाड़ी में बिठाकर नगर में ले आए। अपने पोते को देखकर दयादेव बहुत प्रसन्न हुए। बालक की माता के हर्ष की तो सीमा ही नहीं रही और साथ ही सारे नगरवासी भी खुश हुए। माता ने अपने पुत्र को गले से लगाया और कहने लगी कि गणेश भगवान के प्रसाद से ही मैंने अपने खोए हुए पुत्र को प्राप्त किया है। उस कन्या के यहाँ भी संदेशा भेजा गया और मंडप का निर्माण करके विधि पूर्वक वैवाहिक कार्य संपन्न किया। वह भाग्यशाली कन्या अपने पति को पाकर धन्य हो गई। हे गणेश भगवान, जैसे आपने उस कन्या पर कृपा की, उसी प्रकार अपनी कृपा सब पर बनाए रखना। बोलो गणेश भगवान की जय। ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी सभी प्रकार के मनोरथों को पूर्ण करती है। इस प्रकार ज्येष्ठ मास की संकष्टी चतुर्थी की कथा पूर्ण हुई।
आइए अब शुरू करते हैं संकष्टी चतुर्थी की पूजा विधि। इस दिन सुबह उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान आदि करके गणेश भगवान का ध्यान करते हुए व्रत का संकल्प लें। हाथ में अक्षत और फूल लेकर ओम गंग गणपतिये नमः मंत्र का उच्चारण करते हुए भगवान को प्रणाम करें। फिर गणेश भगवान की पूजा करें। उनके समक्ष धूप और दीप प्रज्वलित करें और गणेश जी को अक्षत, पुष्प, पंचामृत और दूर्वा अर्पित करें। श्री गणेश भगवान को लड्डू का भोग लगाएं और संकष्टी चतुर्थी के व्रत की कथा सुनें। शाम को गणेश भगवान के पूजन के बाद चांद निकलने पर ओम चंद चंद्रमसिये नमः, ओम गंग गणपतिये नमः मंत्र बोलकर चंद्रमा को शहद, चंदन, रोली और दूध से अर्घ दें। चंद्र पूजन के बाद लड्डू का प्रसाद ग्रहण करें। बोलो गणेश भगवान की जय। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में गणेश भगवान की जय लिखना ना भूलें। आप सभी का हार्दिक धन्यवाद। ओम गं गणपतये नमः।